Maharashtra के palghar जिले के अंतर्गत आने वाले तारापुर एमआईडीसी क्षेत्र में बीती रात अचानक एक कंपनी में आग लग गई, जिससे मौके पर हड़कंप मच गया। इस कंपनी में आग लग, जिस कंपनी में आग लगी उसका नाम NirbhayaChemicalCompany बताया जा रहा है। तारापुर एमआईडीसी के प्लॉट नंबर एन नाइंटी सिक्स में स्थित है निर्भया कंपनी, जहां मौजूद प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक ये आग रात तकरीबन साढ़े दस बजे के आसपास लगी। आग इतनी भीषण थी कि इसकी विकराल लपटें दूर से ही दिखाई दे रही थी। आग लगने के कारणों का अब तक खुलासा नहीं हो पाया है, लेकिन बताया जा रहा है कि आग उस समय लगी जब कंपनी में प्रोडक्शन का काम चल रहा था। कारखाने में ज्वलनशील पदार्थ रखे होने के कारण आग व्यापक रूप से फैलती चली गई और दूसरे प्लांट तक पहुंच गई। आग की वजह से तीन प्लांट पूरी तरह से जल गए। आग लगने के तत्काल बाद कारखाने में मौजूद कर्मचारी कंपनी से बाहर निकल आए, जिसकी वजह से किसी के हताहत होने की खबर सामने नहीं आई। वहीं दूसरी ओर आग लगने की खबर मिलते ही मौके पर शुरुआती दौर में पहुंची दमकल की तीन गाड़ियां, जिसके बाद शुरू हुआ आग बुझाने का सिलसिला। आग उग्र होती चली गई, जिस पर काबू पाने के लिए दमकल की अन्य छह गाड़ियों को भी मौके पर बुलाना पड़ा, जिसके बाद पांच से छह घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद किसी तरह से आग पर काबू पाने में दमकल विभाग की टीम को सफलता मिल गई। इस दौरान स्थानीय पुलिस, तहसीलदार समेत अन्य अधिकारी भी मौके पर मौजूद रहे। फिलहाल आग पूरी तरह से शांत है और आग लगने के कारणों का पता लगाया जा रहा है। फिलहाल आग की इस घटना में किसी के हताहत होने की खबर सामने नहीं आई, लेकिन आपको बता दें कि तारापुर एमआईडीसी क्षेत्र बेहद संवेदनशील क्षेत्र माना जाता है। यहां सैकड़ों की तादाद में केमिकल कंपनियां हैं, जिसके चलते आए दिन यहां आग की घटनाएं सामने आते रहती है। लेकिन जिस तरीके से इस NirbhayaChemicalCompany में आग लगा, शुक्र इस बात का रहा कि दमकल की गाड़ियों ने पांच से छह घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद इस पर काबू पा लिया, वरना किसी बड़ी घटना से भी इनकार नहीं किया जा सकता था।
palghar जिले के तारापुर औद्योगिक क्षेत्र में निर्भया नशा नामक कंपनी में आग लगी है, जबकि साढ़े दस बजे ये आग लगी है और तकरीबन एक बजने का समय आया है, लेकिन आग अभी भी नहीं बुझे। आठ से दस गाड़ियां दमकल के यहाँ पर मौजूद है। दमकल के जवान आग बुझाने के काम कर रहे हैं और समय रहते ही कामगारों को बाहर निकाला गया। इसी कारण कोई जान माल का नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन कंपनी का दो से तीन प्लांट जलकर खाक हो चुका है। यहाँ पर सरकारी आला अधिकारी भी मौजूद है और तहसीलदार भी आए थे, पुलिस अधिकारी भी आए थे और काफ़ी सरकारी अधिकारी यहाँ पर आए हैं और जांच के बाद ही पता चलेगा कि आखिर आग का कारण क्या है। NagnathBabar, In24news, Tarapur.